Good morning dear student. Last lecture में हमने बात की थी finding direction with the help of magnet. इससे आगे कुछ पार्ट छूट गया था। This property of the magnet is very useful for us. Magnet के द्वारा हम जब नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन को आइडेंटिफाई करते हैं तो ये प्रॉपर्टी मैग्नेट की हमारे लिए क्या होती है, काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होती है। For centuries travellers have been marked making use of this property of magnet to find direction. और लगभग कई सालों से, कई सेंचुरी से क्या कर रहे हैं, जो ट्रैवलर्स हैं, जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक क्या करते हैं, लगातार ट्रैवल करते रहते हैं, वो मैग्नेट की इस प्रॉपर्टी का यूज़ किस चीज़ के लिए करते हैं, डायरेक्शन को फाइंड करने के लिए। It is said that in olden days, पुराने दिनों में क्या होता था, traveller use to find direction by suspending natural magnet with a thread. तब पुराने लोग क्या करते थे, नेचुरल मैग्नेट को वो एक थ्रेड से बांधते थे और उसको, उसके बाद उसे क्या कर देते थे, छोड़ देते थे। फिर उससे नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन का पता चल पाता था। Which which they always carried with them. और वो नेचुरल मैग्नेट को हमेशा अपने साथ जब भी ट्रैवलिंग में, ट्रैवलिंग पे जाते थे तो अपने साथ वो नेचुरल मैग्नेट को भी रखते थे। Later on a device was developed. बाद में क्या हुआ, एक डिवाइस को डेवलप किया गया based on this property of magnet. Magnet की इसी प्रॉपर्टी पे, मैग्नेट की किस प्रॉपर्टी पे, कि जो मैग्नेट मैग्नेट्स होते हैं उनके पोल्स हमेशा नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में क्या करते हैं, स्टे करते हैं। इसी प्रॉपर्टी को बेस्ड बना करके एक ऐसे डिवाइस को डेवलप किया गया। It is known as the compass. जिसको किस नाम से जाना जाता है, कंपास नाम से। A compass is a usually a small box with a glass cover on it. Compass क्या होता है, कंपास एक छोटा सा बॉक्स होता है जिसमें ग्लास का कवर होता है। अब magnetized needle is pro pivoted inside the box, और इस बॉक्स के अंदर एक मैग्नेट मैग्नेटिक नीडल को क्या किया जाता है, इसमें फिक्स किया जाता है। ठीक है, अब magnetized needle is pivoted inside the box which can rotate freely, जो क्या होती है, फ्रीली रोटेट करती है। The compass also has a dial, और इसमें एक डायल भी होता है अंदर बना, जैसे घड़ी के अंदर एक डायल होता है जहाँ पर क्या लिखे रहते हैं, नंबर्स लिखे रहते हैं, ऐसे ही यहाँ पर भी क्या रहते हैं, नंबर्स लिखे रहते हैं अलग-अलग। और ये नंबर क्या करते हैं, ये नंबर की हेल्प से ही हम बता पाते हैं कि हम एक्चुअली कौन सी डायरेक्शन में खड़े हुए हैं। Which direction marked on it और उसमें इसके अलावा नंबर्स के अलावा वहाँ पर डायरेक्शन भी मार्क होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ई लिखा हुआ है जो ईस्ट के लिए डिनोट करता है। यहाँ पर डब्लू लिखा है जो किसके लिए वेस्ट को और नॉर्थ और साउथ वाली जो डायरेक्शन है वहाँ पर नीडल की सॉरी मैग्ने इस कंपास की जो नीडल है वो स्टे करी हुई है। और ईस्ट और वेस्ट के बीच सॉरी ईस्ट और नॉर्थ के बीच में यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट लिखा है, यहाँ पर साउथ ईस्ट लिखा है, यहाँ पर साउथ वेस्ट लिखा है और यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट लिखा है। ठीक है तो ये डायल में नंबर्स भी होते हैं और साथ में वहाँ पर डायरेक्शन को मार्क भी किया हुआ होता है। The compass is kept at the place where we wish to know the direction. हम जिस भी स्थान पर डायरेक्शन को पता करना चाहते हैं वहाँ पर हमें क्या करना होता है, सबसे पहले कंपास को रखना होता है। Its needle indicate the north south direction when it come to rest. और जब कंपास रेस्ट की पोजीशन में आ जाता है तो उसकी जो नीडल है वो क्या करती है, नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन को इंडिकेट करती है। The compass is then rotate until the north and south mark on the dial are at the two end of the needle. और ये तब तक लगातार मूव करती रहती है उसकी नीडल जब तक कि कंपास रेस्ट की स्टेज में नहीं आता है। To identify the north pole of the magnetic needle it is usually paint painted in a different colour. और उसकी जो नॉर्थ पोल वाली जो नीडल होती है वो क्या रहती है, डिफरेंट कलर से मैग्नेट सॉरी कलर्ड रहती है। वो यानी कि वहाँ पर नॉर्थ पोल वाली जो मैग्नेट होती है सॉरी नीडल होती है वो डिफरेंट कलर से पेंटेड रहती है। अगला टॉपिक है मेक your own magnet. आप अपना अपना खुद का मैग्नेट भी बना सकते हैं। There are several method of making magnet. यहाँ पर बहुत सारी मेथड्स होती हैं जिनके द्वारा हम मैग्नेट को बना सकते हैं। Let us learn the simplest one. सबसे छोटे वाले सबसे सिंपल तरीके से हम कैसे मैग्नेट बना सकते हैं। Take a rectangular piece of iron. एक गोल पीस को आपने लेना है आयरन का, रेक्टेंगुलर पीस को, प्लेस ऑन द टेबल और उसको टेबल के ऊपर रखना है। Now take a bar magnet, एक बार मैग्नेट लेना है and place one of its pole near one edge of the bar of the iron. अब क्या करना है आपने, इसके एक पोल को मैग्नेट बार मैग्नेट के एक पोल को आपने उस आयरन के बा, बार के एक कोने पर रखना है। Without lifting the bar magnet, बिना बार मैग्नेट को हिलाए या उठाए हुए move it along the length of the iron bar till you reach the other end. आपने उसको मूव करना है, किसको मूव करना है? बार मैग्नेट को मूव करना है पूरी लेंथ में। किसकी लेंथ में? आयरन बार के। यानी कि हमने सबसे पहले एक बार मैग्नेट लेना है और एक आयरन का बार लेना है और उसके बाद हमने बार मैग्नेट से बार मैग्नेट के एक पोल को हमने रखना है आयरन बार के एक कोने पे और उसके बाद हमने उसे बिना हिलाए हुए यानी कि बिना उठाए हुए हमने सीधे उसके ऊपर मूव करना है। Now left the magnet and bring the pole the same pole when you start with to the same point of the iron bar from which you begin. तो आपने जब ये प्रोसेस को स्टार्ट किया तो आपने क्या किया, एक बार आपने ये प्रोसेस की, दोबारा से आपने उठाया और जिस पोल से आपने दोबारा स्टार्ट पहले स्टार्ट किया था वहाँ से आपने दोबारा वही प्रोसेस स्टार्ट करनी है। Move the magnet again along the iron bar in the same direction as you did before. जैसा कि आपने पहले किया था वैसे ही आपने सेम डायरेक्शन में अपने बार मैग्नेट को मूव करना है। और ये प्रोसेस आपने कितने बार करनी है? Repeat this process about thirty to forty time. लगभग तीस से चालीस बार अगर आप ऐसी प्रोसेस को करेंगे तो उसके बाद जो आपका आयरन का पीस था, आयरन बार जो था वो मैग्नेट में कन्वर्ट हो जाएगा। Bring a pin or some iron filling near the iron bar to check whether it has become a magnet. उसके बाद हमने उसके आसपास, उस आयरन बार के आसपास हम अगर पिन या फिर कोई आयरन फिलिंग को ले जाएँगे तो वो क्या होंगे, वो उसकी ओर अट्रैक्ट हो जाएँगे। If not continue the process for more time. अगर ऐसा नहीं हुआ है तो आपने दोबारा से वो प्रोसेस को करते रहना है। Remember that the pole of the magnet and the direction of its movement should not be change. तो जो मैग्नेट का पोल है वो भी चेंज नहीं होना चाहिए और जिस डायरेक्शन में हम लगातार ले जा रहे हैं वो भी चेंज नहीं होनी चाहिए। You can also use an iron nail, a needle or a blade to and convert them into a magnet. आप आयरन बार के बदले एक आयरन का नेल यानी कि कील भी ले सकते हैं, कोई नीडल ले सकते हैं या फिर ब्लेड को भी हम मैग्नेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। You know You now know how to make a magnet. Would you like to make your own compass? अब आप जान चुके हैं कि आपने मैग्नेट को कैसे बनाना है। क्या आप अपना खुद का कंपास बनाना चाहेंगे? इसको हम एक्टिविटी सिक्स में पढ़ेंगे, लेकिन वीडियो की लेंथ काफ़ी ज़्यादा हो गई है तो आज का लेक्चर यहाँ पर कंप्लीट होता है। इससे आगे हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि, कि हम अपना कंपास कैसे बना सकते हैं। Thank you.